नमस्कार दोस्तों, aaosikhen knitting चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बहुत ही खूबसूरत design लाई हूँ, जिसे जिसे आप लेडीज़ sweater में, gents sweater में, बच्चों के sweater में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप इसे एज अ border इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पूरे sweater में एज अ design डाल सकते हैं। फंदे डालने के बाद आप इसमें border मत डालिए और पूरे sweater में यही design डालिए। बहुत ही सुंदर प्रोजेक्ट बनके तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, चलिए हम design बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें आठ की संख्या में फंदे चाहिए, तो मैंने सिलाई में ग्यारह फंदे डाले हैं। तो पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे या फिर स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे। अगला फंदा ये उल्टा, अगला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, लेकिन हम ऊन अपनी तरफ ही रखे रहेंगे और सीधा फंदा बुन लेंगे। ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे, लेकिन हम ऊन को अपनी तरफ ही रखे रहेंगे, यानी कि जाली देते हुए सीधा। फिर हम ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे को स्लिप करेंगे। हमने फंदे को स्लिप करने के पहले ऊन अपनी तरफ किया है, तो ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे को स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे और ऊन हमें हमारी तरफ ही है और सीधा बुन लेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा। अब ये हमारा सेकंड रो है और रॉन्ग साइड। तो पहला फंदा ये उल्टा है, इसे स्लिप करेंगे, ऊन हमारी तरफ ही है और नेक्स्ट फंदा सीधा, उसे हम सीधा बुन लेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा है। अब यहाँ देखिएगा, ये हमने हमने अपनी तरफ रखे हुए ही सीधा बुना था, तो ये जो फंदा है इसको भी इस सीधे फंदे के साथ हम बुन लेंगे। ऊन हमारी तरफ ही है और ये सीधा फंदा और ये जो धागा है जिसे हमने अपनी तरफ रखे हुए ही सीधा फंदा बुना था, तो इन दोनों को एक साथ लेंगे और सीधा फंदा बना लेंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा ये देखिए उल्टा है, इसे स्लिप करेंगे, उन हमारी तरफ ही है। फिर ये सीधा फंदा और ये जो धागा है इन दोनों को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए ही।
उन अपनी ओर करेंगे, ये उल्टा फंदा है, इसे स्लिप करेंगे और ये हमारा सीधा फंदा है और ये धागा है, दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा, एक सीधा फंदा बना लेंगे। हमने दोनों को एक साथ लिया और एक सीधा फंदा बना लिया। अब फिर उन अपनी ओर करेंगे, उल्टे वाले फंदे को स्लिप कर लेंगे और ये सीधा फंदा और ये हमारा धागा, दोनों को एक साथ लेंगे, एक सीधा फंदा बना लेंगे। लास्ट फंदा उल्टा है, इसे उन अपनी ओर करेंगे और उल्टा बुन लेंगे। अब हम आ गए तीसरी लाइन पे। तो पहला फंदा एज स्टिच है, इसे या तो सीधा बुने या फिर स्लिप कर लें। अगला फंदा उल्टा है तो उसे बुनने से पहले हम ऊन अपनी ओर कर लेंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे। अब ये सीधा फंदा है और ये धागा है, दोनों को एक साथ लेंगे और दो का एक कर लेंगे सीधा बुनते हुए। फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे। अब ये सीधा फंदा और ये थ्रेड दोनों को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे। उन अपनी दो ही फंदे का ये design है, एक फंदा स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदा हमें सीधा बुनना है, लेकिन सीधा बुनने से पहले उनको अपनी तरफ रखना है। उन अपनी ओर किया, एक फंदा स्लिप किया, नेक्स्ट फंदा हमें सीधा बुनना है, लेकिन इस थ्रेड के साथ ही बुनना है, तो दोनों को एक साथ लेंगे, एक सीधा फंदा बना लेंगे। दो ही फंदे का और एक ही लाइन का ये design है। तो इसी एक लाइन को हमें दोनों तरफ से इसी एक लाइन को दोहराना है, एक फंदा उल्टा जिसे स्लिप करना है और सीधे फंदे को हमें ऊन अपनी तरफ रखे हुए ही सीधा बुनना है। ऊन अपनी ओर करना है, उल्टे फंदे को स्लिप करना है, सीधे वाले फंदे को और थ्रेड को दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाना है। तो ये दो फंदे और एक लाइन का ही design है। आगे से भी वैसे ही बुनना है और पीछे से भी सेम वैसे ही बुनना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बनाया हुआ है। तो देखिए ये एक खूबसूरत सा pattern बनता चला जाएगा। आगे से भी वैसा ही है और पीछे से भी सेम वैसा ही है।
दोनों साइड से हम ये सेम ही बनेगा क्योंकि हम दोनों तरफ से एक ही लाइन को रिपीट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, design आपके सामने है। आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में इसे शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।